वीडियो में बात कर लेते हैं kellton tech solution की, क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो kellton tech में आप देख रहे हो कि स्टॉक में यहाँ भी ब्रेकआउट होते हुए नजर आया, काफी ब्रेकआउट देखने को मिल रहे हैं अपन को स्टॉक में। एज ऑफ मार्केट ने थोड़ी सी रिकवरी करते हुए नजर आया, बिकॉज अब यहाँ पे 159 के आसपास क्लोजिंग रही है। जो इंपॉर्टेंट है कि भाई साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन हो गया, जो कि यहाँ कहीं 150 के करीब था और यहीं से ब्रेकआउट था। तो अच्छी बात ये रही है, मतलब यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है वो अच्छी जगह, अच्छी बात है। बट वन आवर टीएफ पे देखें तो बहुत ओवरबॉट है, 84 आरएसआई ट्रेल कर रहा है, मतलब गिरेगा स्टॉक, वीकनेस आएगी। तो शॉर्ट टर्म में स्टॉक बड़े फॉल तो नहीं है, 150 की या 152 के आसपास पुल बैक बना के फिर रैली करेगा, तो ये 160, 170 एंड देन 180 ऐसे चलेगा। अब यहाँ पे अगर आप नोटिस करते हैं तो 160 से अपना 160 के अराउंड हैगा और 170 का अपना एक पहला target होगा इस जोन का। फर्दर नेक्स्ट इसके बाद जो और target आएगा आगे वो रहेगा 180 इसका ये वाला। इनके बीच में एक target और रहेगा 175 का साइकोलॉजिकल लेवल, जो कि यहाँ कहीं रहेगा। तो थोड़ा सा यहाँ सावधानी बरतिएगा। ये मल्टीपल रेजिस्टेंसेस रहेंगी ऊपर की दिशा के लिए, जिन्हें अपन एज ऑफ target भी कह सकते हैं। अब बात आती है क्या भाई स्टॉक में कोई पुल बैक रहेगा और 150 का लेवल टूटेगा क्या? वेल, रिटेस्टिंग पर इंपॉर्टेंट है कि 150 सस्टेन होना चाहिए इस जोन को। ट्रेंड लाइन के अंदर गया मतलब वीकनेस, तो 150 सस्टेन हर हाल में होना चाहिए। तो पहला सपोर्ट यही है और यही सपोर्ट लेके चलेंगे अपन। बाउंस होगा तो यहीं से अपसाइड पोटेंशियल भी यहीं से पकड़ेगा। तो इस तरह से टाइम करिएगा। आरएसआई के अकॉर्डिंग देखें तो बुलिश ट्रेंड दिख रहा है, चल सकता है। वीकली टाइम फ्रेम भी काफ़ी ज़्यादा करेक्टेड है। अभी जो प्राइस चल रहा है यहाँ पे, सॉरी अभी जो पॉइंट चल रहा है वो 61 पॉइंट के आसपास है RSI on weekly TF and monthly TF भी काफ़ी बेटर है। बस जो इंपॉर्टेंट है कि वन आवर टीएफ कुछ सेलिंग करेगा तभी इसमें पोटेंशियल बनेगा। तो कुछ इस तरह से टाइम करिएगा आप kellton tech को। ईएमए के अकॉर्डिंग देखें तो आज एक अच्छा मोमेंटम आया तो ईएमए सस्टेन हो गए और निकल गया ईएमए के ऊपर। इंपॉर्टेंट एक और चीज़ है कि भाई 12 नवंबर को स्टॉक के नतीजे हैं, मतलब 6 दिन बाद इसके नतीजे आने वाले हैं। तो ज़रूरी है कि भाई वहाँ पे आप थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा जो ऑलरेडी होल्ड करे हैं, क्योंकि नतीजों के आसपास जितने अभी स्टॉक का मोमेंटम रहता है वो बहुत अनइवन रहता है, वॉलेटिलिटी रहती है, बिकॉज कंपनी का एक बड़ा इवेंट होता है। बड़े इवेंट में हमेशा वॉलेटाइल रहता है मार्केट में भी। नतीजे अच्छे आए बट मार्केट को पसंद नहीं आते तो गिर सकता है, और नतीजे बुरे आए तो मे भी मार्केट अच्छा चले, तो वो किसी को नहीं पता रहता कि किस साइड का मोमेंटम चल रहा है। जिस साइड मोमेंटम हो उस साइड शिफ्ट हो जाइएगा। एज ऑफ फिलहाल के लिए जो प्राइस एक्शन अपन को बता रहा है कि भाई बुलिश मोमेंटम है, शॉर्ट टर्म में अपन को एक वीकनेस आएगी, सेलिंग आएगी, फिर यहाँ पे ये तेजी पकड़ेगा तो 175 के आसपास चल सकता है और फिर 180। तो कुछ इस तरह से देखिएगा, बड़ा हर्डल ऊपर के लिए फिर जब जाएगा तो 200 है, उससे उसके अकॉर्डिंग देखें तो कोई अभी बड़ा हर्डल तो नहीं दिख रहा है, 175 और 200 ही रहेगा। एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव सेशंस भी लेता हूं मार्केट आवर में सुबह 10 बजे और शाम 9 बजे भी लाइव आता हूं, तो आप अपनी क्वेरी क्लियर कर सकते हैं, लाइव सेशन में इंटरेक्ट कर सकते हैं। यूट्यूब पर स्ट्रीम होता है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.